नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चिठा में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सभी नातामंग देश मुख कच्चा चिठा के इस स्पेशल एडिशन में सबसे पहले बात गाजा में चल रहे महा युद्ध की इसरेल ने कहा कि उसमें हमास के एक बहुत बड़े कमांडर को मार डाला एमन नौफाल हमास की सेंट्रल गाजा ब्रिगेट का कमांडर था अब इसरेल के रक्षा मंत्री ने कहा कि युद्ध लंबा खिचेगा लंबा चलेगा लेकिन अब इरान की तरफ से आई दो बड़ी वार्निंग दो सबसे बड़ी चेतावनी आप समझ लीजे क्योंकि ये बहुत खतरनाक इशारा कर रही है इरान के विदेश मंत्री ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इसरेल पर बहुत ही बड़ा हमला हो सकता है यह लेबनन सीरिया का बॉडर है और सामने इसरेल के टावर है टावर पर छोटे रैडार भी लगे हैं कम्निकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलांस कैमरे भी लगे हैं तब ही जाड़ियों में से निकलती है एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है पहले रडार पर गोली फायर होती है फिर कम्निकेशन सिस्टम थोड़ा जाता है फिर सर्विलांस कैमरे पर गोली पड़ती है ये सब कुछ इस्रेल लेपनन बॉर्डर पर हो रहा है इस्रेल डिफेंस का पूरा निगरानी स्ट्रक्चर हेजबॉल्ला ने उखाड़ना शुरू कर दिया है लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन याहू को डरा देगा ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है यहाँ एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इस्रेल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है एक पर देखिए हमला कैसे होता है दूआ छटता है तो इस्रेल के बाद की टैंक भागने लगते हैं दूसरा वीडियो दुहेरा बॉर्डर पॉइंट से आया है यहाँ भी इस्रेल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला हेजबुल्ला एंटी टैंक मिसाइल फायर करता है मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इस्रेल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है लेबनन बॉर्डर पर इस्रेल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है इस्रेली टैंक के ऐसी तबाह होने की तज़्वीरें जब इरान पहुँची तो वहां की विदेश मंत्रे ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया हुसैन अमिर अब्दुल्ला हिया ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इस्रेल पर बड़ा हमला हो सकता है हिद्बल्ला की तरफ इशारा करते हुए एरान ने कहा है कि अगर एरान और लिबनन ने इस्रेल को जबाब नहीं दिया तो इस्रेल की सेनत तहरान और बेरूत पर कल हमला करदेगी इसम कोई शक नहीं कि इसरेल की फाद जिस तरस घज़ा को हजारो तन बम मार कर समतल कर रही है इसने इरान को बहुत ज्यादा बेचैन कर दिया है इरान ने पूरे पश्य मेश्या का एक एक इंच नाप कर इसरेल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है इसरेल और लिबनान बॉडर पे बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो युद्ध को गाजा बॉडर से निकाल कर इसरेल और लिबनान के बॉडर तक ले जाए और हिजबुल्ला से एक नया फ्रंट खोल दे गाजा में पहले से ही खूब बंबारी और गोली बारी की जा रही है लेकिन हिजबुल्ला के आने से एक नया फ्रंट खुल जाएगा और दो फ्रंटों पे इसरेल पूरी लड़ाई लड़ेगा इसरेल पर हमले का खत्रा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि एरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनेई ने अमेरिका तक को चेतावनी जारी कर दी है अली खामनेई ने कहा है कि अगर घाजा में इसरेल के जल्म खत्म नहीं होए तो दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को रोक नहीं पाएगी हमास के हमले के बाद इरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गोटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है सौधी अरब, जौडन और मिस्र से भी इसरेल को कड़वे शब्द ही मिले है इस वक्त हिजबुल्ला भी एक्टिव है इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है इस वक्त इराक में ISIS का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शावी भी तयार है इस वक्त इमन भी एक्टिव है सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलेटरी परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परिशान कर सकते हैं यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक साओधी अरब और उसके 15 साथ की देशों से योध लड़ा जिस युद में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा बिटन भी रहा और इसरैल ने भी यमन के खिलाफ मदद की अब वही यमन अमेरिका और इसरैल दोनों को ललकार रहा है युद की ऐसी ललकार ऐसा गुसा आप इस इलाके को पश्यम एशिया कहकर बुलाइए इसे खाड़ी कहिए या फिर मेडलीस नाम कितने भी हो लेकिन इस वक्ती ओक्रेन के बाद दोनिया का सबसे ख़दरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है पिछले चार दशकों से ये इलाका युद्ध देख रहा है यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान जो एक हजार किलोमीटर की रेंज दक मार कर सकती है इस मिसाइल से यमन ने सौधी अरब को कई बार डराया है इसरेल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हत्यार मिल सकते हैं और फिर वो उसके लिए खत्रा बन जाएंगे इरान भी यही डर फैलाना चाहता है जाहिर है कि इसरेल के लिए ये ये नया फ्रंट साबित हो रहा है अब गाजा के धमाकूने हजबला के साथ एरान को युद मे कोदने के लिए तयार कर दिया है इसलिए इसरेल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है अमरिकाई हा हमांतोर के गुद थ型 के गुदेंग, प्याम हाई रो मीदन, ब मा हम प्याम देदेंग, प्याम शुद फ़ित दिया दियान, प्यामेरिकाई हा पासख मीदें, के मा ब दन्बाल गुद्ध जढ़ानन के सब्सका है बड़ बे नितान यहोई बगोई दस्ट शमा रो बाज मीगज़ दारीम हर जनायती रो मीखाई अलिए गईर नजामियान अन्जाम बदाएद इस्राइल का दावा है कि हजबुला के पास करीब देड़ लाक रॉकेट है जिसके टारगेट पर इस्राइल है डेड़ लाक रॉकेट क्या कर सकते हैं इसका अंदाजा इस बात से लगाई है साथ अक्टूबर को हमास ने इस्राइल पर एक साथ पास हजार रॉकेट दागे जिसकी वज़ा से इस्राइल क्या आईरन डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया सवाल ये है कि अगर इरान इस्राइल पर हमला करता है तो फिर क्या होगा ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा क्योंकि इरान के आज पास अमेरिका के इतने मिलिटरी अड़्डे हैं जहां से इरान के खिलाफ हमले लॉँच किये जा सकते हैं इसलिए कोई शक नहीं कि घाजा में युद्ध के साथ साथ अब इस्राइल से पहले उसने अमेरिका के फौजी अड़्डों को अपने टार्गेट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से जादा अमेरिकी सेनिक तैनाथ हैं इसमें कोवैट में 10 सेनने अड़्डे हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से जादा सैनिक हैं बहरीन में अमेरिका ने 12 अड़े बनाये हैं और यहां उसके 3700 से जादा फौजी तैनात हैं। सौधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस हैं, यहां 3000 अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। ओमान में अमेरिका के 6 अड़े हैं, यहां उसके 600 सैनिक तैनात हैं। सैयुक्त अरव अमिरात में अमेरिका के तीन अड़े हैं और यहां उसके पांच हजार सैनिक तैनाथ हैं। कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं। यह वो देश हैं जहांसे इरान बहुत ज्यादा करीब है। लेकिन यह अड़े भी इरान की जद में हैं और इस वक्त इसरैल तक उसके मिसाइलों की रेंज में आ चुका है। इरान के ड्रोन की रेंज भी बढ़ती जा रही है। अब पश्य मेशिया के वो इलाके भी उसकी पहुँच में हैं जहां अमेरिका के अड़े हैं। और इस वक्त नेतनियाहू और बाइडन दोनों इरान की बढ़ती ड्रोन पावर को लेकर काफी बॉखलाए हुए हैं। अगर इसरेल और लेबनन बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें इरान भी शामिल हो जाता है तो समझ लीजे इन सभी अड़ों से इरान पर हमने लॉंच किये जाएंगे या फिर इरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिट्टी में मिला देगा। इरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बरदाश्ट नहीं कर पा रहा और अब घाजा इसरेल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।